हेलो वेलकम एवरीबॉडी दोस्तों, आज बात करेंगे हम पश्चिम दिशा से उत्पन्न विथीशूलों के बारे में। दोस्तों, पश्चिमी दिशा से नॉर्मली तीन विथीशूल तैयार होते हैं, एक, चित्र नंबर दो और ये तीसरा। दोस्तों, पहला पश्चिमी दिशा से जो भी ये पश्चिमी दिशा है, ये पूर्वी दिशा है, ये उत्तरी दिशा है, यहाँ इधर दक्षिणी दिशा है। तो पश्चिमी दिशा से आने वाला मार्ग, ये जो मार्ग आ रहा है, ये रास्ता आ रहा है, सड़क है, जो पश्चिमी दिशा से आ, आने वाला मार्ग यदि भूखंड के दक्षिणी छोर, यानी ये भूखंड का दक्षिणी कोना है, यानी पश्चिमी साइड का, तो जो दक्षिणी छोर पर आकर मिले तो ये नकारात्मक श्रेणी का टी पॉइंट बनता है, यानी विथीशूल बनता है। इसका जो अशुभ प्रभाव है वो मुख्यतः पुरुषों पर ज़्यादा पड़ता है। <clears throat> पुरुषों में इसके कारण अनैतिकता का विकास होता है, यानी अनैतिक आचरण का <clears throat> विकास होता है ज़्यादा। आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं रहती, डगमगाती रहती है। परिवार में एक अस्थिरता और परेशानी, यानी अस्थिरता के साथ साथ एक परेशानी व असफलता आदि इसके कारण बनते हैं। यानी इसके कारण असफलता, परेशानी परिवार में कुछ ना कुछ बनी रहती है थोड़ी सी। तो वैसे ज़्यादा प्रभाव इसका परिवार के मुखिया पर पड़ रहा है, उसके अंदर एक अनैतिक टाइप के आचरणों का विकास होता है, वो बढ़ते हैं उसमें। दूसरा है ये जो हमने कहा, ये जो विधिशूल तैयार हो रहा है, टी पॉइंट बनता है, ये भूखंड के वैसे बिल्कुल बीचों बीच है, ये दक्षिण छोर पर है, ये बीचों बीच बन रहा है, ये ठीक है। ये जो पश्चिमी दिशा से कोई रास्ता आ रहा है और यहाँ टी पॉइंट बनता है, यानी पश्चिमी दिशा से आने वाला मार्ग यदि भूखंड के मध्य में यानी बीचों बीच मिले तो यह स्थिति शुभ होती है। यहाँ मकान बनाया जा सकता है, कुछ बातों का ध्यान रखते हुए यहाँ मकान बनाया जा सकता है। यहाँ भवन आपको यानी पूरे परिवार को शुभ फल देगा, मगर मुखिया के दिमाग में कुछ अस्थिरता सी बनी रहती है, बाकी करीब करीब अच्छे ही फल देता है। तीसरी विथीशूल तैयार होती है जो कि भूखंड के ये मान लो उत्तरी हिस्से में, अर्थात ये जो वायव्य कोना है, उत्तरी हिस्से में यानी पश्चिम से भूखंड, पश्चिम से कोई सड़क आती है और आने वाला मार्ग यदि भूखंड के उत्तरी दिशा में यहाँ आकर मिले, अर्थात यहाँ टी पॉइंट बने, उत्तर के इस कोने के आसपास टी पॉइंट बने, तो ऐसा विथिशूल आदमी को आनंद देता है, सफलता देता है और पुरुष जो व्यापार करते हैं उसमें अच्छा उन्नति होती है, अच्छा निरंतर विकास होता है, यानी प्रगति होती है, उनकी प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होती है, पुरुषों में एक नेतृत्व क्षमता बढ़ती है, यानी अद्भुत नेतृत्व क्षमता बढ़ती है। ऐसा भवन राजनीतिकों के लिए, अर्थात जैसे कहेंगे कि नेता लोगों के लिए, राजनीतिक लोगों के लिए ये भवन बहुत ज़्यादा शुभ होता है, क्योंकि इसमें पुरुषों का जो नेतृत्व अद्भुत क्षमता बढ़ती है, नेतृत्व करने की जो अद्भुत क्षमता बढ़ती है, वो राजनीतिक लोगों के लिए या लीडर टाइप के, लीडरशिप टाइप के लोगों के लिए ऐसा भूखंड बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।